तो दोस्तों IPL 2023 का तिरालीसवां मैच आज लखनऊ सुपर जायंट्स बनाम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच खेला गया और इस मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने लखनऊ सुपर जायंट्स को हराकर Points Table में काफी बड़ा उलटफेर कर दिया, जहां लखनऊ सुपर जायंट्स को Points Table में काफी बड़ा नुकसान हुआ है। तो वहीं royal challengers Bangalore points table में 10 पॉइंट के साथ टॉप फाइव में जगह बना ली है। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम किस पायदान पर है और यहां से किस टीम को अब कितने मैच और जीतने होंगे प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए, मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आईपीएल से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Points Table में जो टीम सबसे आखिरी यानी दसवें पायदान पर है वो है दिल्ली कैपिटल। दिल्ली कैपिटल दसवें पायदान पर बनी हुई है। इस टीम का प्रदर्शन IPL 2023 में अब तक काफी खराब रहा है, जहां इस टीम ने अब तक आठ मैच खेले हैं और इन आठ मैचों में से मात्र दो मैच में जीत हासिल की है, जबकि छह मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल चार पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट इस टीम का minus zero point eight nine eight है, जो कि बहुत ही खराब है। अभी छह मैच और दिल्ली कैपिटल को खेलें और इन छह के छह मैच में जीतना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए, साथ में अपना नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा। वहीं दिल्ली कैपिटल का अगला मैच गुजरात टाइटंस के खिलाफ दो मई को होने वाला है। Points Table में नौवें पायदान पर जो है team Sunrisers Hyderabad. Sunrisers Hyderabad नौवें पायदान पर बनी हुई है। इस टीम का प्रदर्शन IPL 2023 में अब तक कुछ खास नहीं रहा है, जहां अब तक इस टीम ने आठ मैच खेले हैं और इन आठ मैचों में से मात्र तीन मैच में जीत हासिल की है, जबकि पांच मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल छह पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट इस टीम का माइनस में minus zero point five seven seven इस टीम का नेट रन रेट है, जो कि काफी खराब है। अभी छह मैच और इस टीम को खेलें और इन छह मैचों में से कम से कम पांच मैच और जीतने होंगे प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं सनराइजर्स हैदराबाद अपना अगला मैच चार मई को कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ खेलने वाली है। Points Table में जो टीम आठवें पायदान पर है वो है नीतीश राणा की कप्तानी वाली team Kolkata Knight Riders. Kolkata Knight Riders का प्रदर्शन IPL 2023 में अब तक बेहद खराब रहा है, जहां अब तक इस टीम ने नौ मैच खेले और इन नौ मैचों में से सिर्फ तीन मैच में जीत हासिल कर पाई है, जबकि छह मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल छह पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो इस टीम का minus zero point 147 है, जो कि काफी खराब है। अभी पांच मैच और इस टीम को खेलने और इन पांच के पांचों मैच में जीतना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के साथ में इस टीम को अपना नेट रन रेट और बेहतरीन करना होगा। वहीं कोलकाता नाइट राइडर्स अपना अगला मैच सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ चार मई को खेलने वाली है। Points Table में जो टीम सातवें पायदान पर है, रोहित शर्मा की कप्तानी वाली team Mumbai Indians. Mumbai Indians IPL 2023 में अब तक उतना बेहतरीन प्रदर्शन नहीं कर पाई है, जहां अब तक इस टीम ने आठ मैच खेले हैं और इन आठ मैचों में से चार मैच में जीत हासिल की है, जबकि चार मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल आठ पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो है माइनस में काफी ज्यादा खराब है, माइनस zero point five zero two इस टीम का नेट रन रेट है। अभी छह मैच और इस टीम को खेलें और इन छह मैचों में से कम से कम चार मैच और जीतने होंगे, साथ में अपना नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा प्लेऑफ में जगह पक्की करने के लिए। तो वहीं मुंबई इंडियंस अपना अगला मैच तीन मई को पंजाब किंग के खिलाफ खेलने वाली है। Points Table में छठे पायदान पर है पंजाब किंग्स। शिखर धवन की कप्तानी वाली टीम पंजाब किंग्स आईपीएल 2023 में अब तक काफी बेहतरीन प्रदर्शन की है, जहां इस टीम ने अब तक नौ मैच खेले और इन नौ मैचों में से पांच मैच में जीत हासिल की है, जबकि चार मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल दस पॉइंट है, तो ये जो नेट रन रेट है minus zero point four four seven है, जो कि बहुत ही खराब है। अभी पांच मैच और इस टीम को खेलें और इन पांच मैचों में से कम से कम तीन मैच और जीतने होंगे, साथ में नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं पंजाब किंग का अगला मैच मुंबई इंडियंस के खिलाफ तीन मई को होने वाला है। Points Table में पांचवें पायदान पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली team Royal Challengers Bangalore. Royal Challengers Bangalore ने आज के मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स को हराकर पांचवें पायदान पर जगह बना ली है, जहां अब तक इस टीम ने नौ मैच खेले और इन नौ मैचों में से पांच मैच में जीत हासिल की है, जबकि चार मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल दस पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट इस टीम का माइनस में थोड़ा खराब है। अभी पांच मैच और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर को खेलें और इन पांच मैचों में से तीन मैच कम से कम और जीतने होंगे, साथ में थोड़ा नेट रन रेट भी बेहतरीन करना होगा प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर अपना अगला मैच जो है दिल्ली कैपिटल के खिलाफ खेलने वाली है। Points Table में जो टीम चौथे पायदान पर वो है चेन्नई सुपर किंग। महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली टीम और आईपीएल की चार बार की चैंपियन चेन्नई सुपर किंग ने अब तक नौ मैच खेले और इन नौ मैचों में से पांच मैच में जीत हासिल की है, जबकि चार मैच में हार का सामना करना पड़ा है।
जहां इस टीम के पास टोटल 10 पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट इस टीम का प्लस में बहुत ही बेहतर है, प्लस 0.329 इस टीम का नेट रन रेट है। अभी पांच मैच और इस टीम को खेलें और इन पांच मैचों में से तीन मैच कम से कम और जीतने होंगे प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं चेन्नई सुपर किंग अपना अगला मैच लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ तीन मई को खेलने वाली है। चेन्नई सुपर किंग का प्रदर्शन आईपीएल 2023 में अब तक काफी बेहतरीन रहा है। Points Table में तीसरे पायदान पर जो टीम है आज का मैच हारने वाली team Lucknow super giants. Lucknow super giants को आज के मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने हरा दिया, जहां अब तक इस टीम ने नौ मैच खेले और इन नौ मैचों में से चार मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि पांच मैच में इस टीम को जीत मिल चुकी है। जहां इस टीम के पास टोटल दस पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में काफी ज्यादा बेहतर है। अभी पांच मैच और इस टीम को खेलें और इन पांच मैचों में से तीन मैच कम से कम और जीतने होंगे प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो इन लखनऊ सुपर जायंट्स का अगला मुकाबला चेन्नई सुपर किंग के खिलाफ तीन मई को होने वाला है। Points Table में दूसरे पायदान पर है राजस्थान रॉयल्स। संजू सैमसन की कप्तानी वाली टीम आईपीएल 2023 में भी काफी बेहतरीन प्रदर्शन करी है। राजस्थान रॉयल्स ने आईपीएल 2023 में अब तक नौ मैच खेली है और इन नौ मैचों में से चार मैच में हार का सामना करना पड़ा है, जबकि पांच मैच में इस टीम को जीत मिल चुकी है। जहां इस टीम के पास टोटल दस पॉइंट है, तो इन नेट रन रेट जो है प्लस zero point eight zero zero है, जो कि काफी ज्यादा बेहतरीन है। अभी पांच मैच और राजस्थान रॉयल्स को खेलें और इन पांच मैचों में से तीन मैच कम से कम और जीतने होंगे प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। वैसे लगातार राजस्थान रॉयल्स का प्रदर्शन आईपीएल 2023 में अब तक काफी बेहतरीन रहा है। वहीं Points Table में पहले पायदान पर है गुजरात टाइटंस। हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली टीम और आईपीएल 2022 की चैंपियन गुजरात टाइटंस आईपीएल 2023 में अब तक काफी बेहतरीन प्रदर्शन करी है, जहां अब तक इस टीम ने आठ मैच खेले और इन आठ मैचों में से छह मैच में जीत हासिल कर ली है, जबकि मात्र दो मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। जहां इस टीम के पास टोटल बारह पॉइंट है, तो इन नेट रन नेट रन रेट जो इस टीम का plus zero point six three eight है, जो कि काफी ज्यादा बेहतर है। सभी टीमों से सबसे ज्यादा पॉइंट इस टीम के पास है। अब इस टीम को छह मैच और खेलें और इन छह मैचों में से कम से कम दो मैच और जीतने होंगे प्ले ऑफ में क्वालिफाई करने के लिए। तो ये गुजरात टाइटंस अपना अगला मैच जो है दिल्ली कैपिटल के खिलाफ दो मई को खेलने वाली है। तो दोस्तों ये रहा आईपीएल 2023 का नया Points Table, जो कि तिरालीसवें मैच लखनऊ सुपर जायंट्स बनाम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बाद का है। और अब बात कर लेते हैं ऑरेंज कैप और पर्पल कैप होल्डर की। तो ऑरेंज कैप होल्डर बन चुके हैं एक बार फिर फैफ डुप्लेसी, जिन्होंने अब तक सबसे ज्यादा रन बनाकर ऑरेंज कैप अपने नाम किए हैं। तो ये पर्पल कैप होल्डर हैं तुषार देशपांडे, जिन्होंने अब तक सबसे ज्यादा विकेट ले चुके हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.